बिहार के भागलपुर में एक ऐसी वारदात हुई कि आपकी रूह काप जाएगी सरे बाजार एक हिंदू महिला पर कुलहाडी से बार बार वार करके एक व्यक्ति ने न केवल उसके हाथ पेर काट दिये बलकि उसकी नाक काट ली आरोप लगा शकील नाम के शक्ष पर जो इस समय पुलीस हिरासत में है भारतिय जन्तापार्टी इसे जिहारियों की कारिवाई बता रही है वहीं नितीश कुमार पर तुष्टि करण के आरोप भी लग रहे है बिहार के भागलपुर में तिल्ली जैसी दरिंदिगी बहरे बाजार हिंदू महिला के हाथ पैर काटे मुख्य आरोपी शकील का जिहादी कनेक्शन भागलपुर में दरिंदिगी से भरा शद्धा पार्टू बिहार के भागलपुर की निलम की तरिंदो ने ऐसी हालत कर दी कि हम उसकी तस्वीर आपको दिखा भी नहीं सकते उसके हाथ पैर काटे जा चुके हैं उसकी नाग भी काट दी गई तस्वीर उस वक्त की है जब वो आखरी सांसे गिन रही थी भागलपुर के पीर पैती बाजार में निलम घर लोट रही थी अचानक घात लगाए बैठे शकील और उसके साथियों ने निलम को घिर लिया और उस पर धार-धार हत्यारों से हमला कर दिया शकील के साथ उसका भाई और दूसरे साथी थे दरिंदू ने निलम के हाथ पैर काटा ले नाक के साथ जिस्म के कई और हिस्सों पर ताबर तोड वार किये निलम लहुलुहान बाजार में ही गिर पड़ी बात में उसकी मौथ हो गई पैदा ला रही थी बस उसी जिगह उसका बसा है रस्ते पर पहाडवा पर उसका बसा है रोट के उपर में इसमें भोग दिया दोनों अस्तन को काट दिया बिहार में इस कांट को लेकर खासी सरकर्मी है विपाख्ष के नेता विजय सिन्ह का कहना है कि शकील ने जिहादियों जैसा काम किया है विधान सभा में इस कांड को उठाए जाएगा उन्होंने मामले को तिल्ली के शद्ध जैसा बताया मतलब भरवरता पुर्ण अतातायों का एक ऐसा द्रिस सर्धा के साथ जो घटना घटित हुआ उससे ज़्यादा बिभत्स घटना ये है इस तरह की घटना का और दुरभागे है कि आज बोट और तुस्तिकर्ण की राजनीत में कुछ लोग इसको चापने में लगे है अरे इससी घटना का निंदा करो तोरी सी भी मानवता बची है अटाउप सिखर पर बैट करके संदचित मत करो धर्म के नाम पर जाती के नाम पर मत खिलने का पढ़ियास करो पुलिस में मुख्य आरोपी शाकील को गिरफतार कर लिया है उसके साथ ही भी पकड़े कए डियाई जी का कहना है कि FSL की टीम ने मौके पर कई सबूज जुटाएं है खोन से सने कपड़े से लेकर कातल में इस्तेमाल कुलहडी और दूसरे हत्यार बरामत कर लिये गए इस घटना में एक कुलहडी बरामत की गई है शकील मिया के बासा से जहां पर की अपना अमाल मवेशी वगरा लोग रखते हैं और उसी कुलहडी से हत्या उन पर महिला पर वार करने की बात बताए जाती है जिसके निशान मिले है और फेसल की टीम को भी बुलाया गया है जो पियो और सारे मड़ो वेपन वगरा का जाच कर रही है शकील समेथ सभी आरूपियों को कारून सजा देका लेकिन जिस दरिंदिकी के साथ वार्धा को अंजाम दिया गया है वो कई सवाल छोड़ गया भागलपुर से निभास मोदी के साथ पटना से रोहित सिंग आज तक